चलिए जान लेते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को सिर्फ दस मिनट में लेकिन अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा लोगसबा अध्यक्षपद के लिए छिडी जंग नहीं बन पाई आम सहमती ओम बिरला के सामने विपक्ष के के सुरेश को बनाया गया उमीदवार ममता बनर जी ने दिया विपक्ष को करारा जटका आई स्पीकर पद के विपक्षी उमीदवार के सुरेश को नहीं दिया समर्थान ट्रक चालकों के लिए बड़ी खुशखबरी सरकार हर साल बनाएगी धाई हजार किलोमेटर का हाई स्पेड कोरिडोर ट्रकों की स्पीड 45 से बढ़ा कर 85 किलोमेटर परते घंटा करने की तैयारी अफगानिस्तान की जीत और बंगलादेश की हार ने खत्म कर दिया दिगज आस्टेलिया का करियर तीन वर्ल्ड कप जीत चुका था चोथे का सपना हुआ चूर चूर बिजली चोरी के खिलाप एक्षन में आए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात पुराने बिजली मीटर को तुरंत बदलने का दिया आदेश ससुर सत्रुगन सिना और सास पुनन सिना के पैर चूकर जहीर इकबाल ने लिया आशिर्वा देखती रह गई सोनाक्षिस सिना 2050 तक दुनिया की सबसे बड़ी अर्थववस्था बन जाएगा भारत चीन अमेरिका जैसे देश भी रह जाएंगे पीछे नौवेल शान्ती पुरुसकार समीती के उपनेता असले टोजे ने किया बड़ा एलान राजनात सिंग के कॉल बैक पर अटक गई बात लोकसभा ध्यक्ष के चुनाओं में छिडी शर्तों की सियासी जंग एंडिये नेताओं ने ओम बिरला के पक्ष में प्रस्ताव पत्र पर किये हस्ताक्षर नितिश सरकार ने लिखी ग्रह मंत्रिया मित्षा के विभाग को चिठ्थी नकसली इलाकों में पांच पताधिकारियों की प्रतिन युक्ती अवधी चोथे साल के लिए बढ़ाने का किया नुरोद आम आदमी पार्टी नेता सतेंद्र जैन को लगा बड़ा जटका सुप्रीम कोट ने फटकार लगाते वे याची का पर विचार करने से किया इनकार सुप्रीम कोट पर छोड़ा फैंसला एक बार फिर सुर्कियों में आए भाजपनेता संजीव बालियान अब सोशल मेडिया काउंट पर बदलाव से फैली चर्चा बालियान के प्रोफाइल में सोशल वर्कर लिखना बना चर्चा का विशे यूपी में अब होटल बनाना होगा असान सियम योगी ने अधिकारियों को दिये सर्तों में नर्माई बरतने के निर्देश यूपी में बिजली चोरी के खिलाफ विभाग का बड़ा एक्षन 11 लोगों पर लगाया 16,30,000 रुपे का जुर्माना उर्जा मंत्री एके शर्मा ने दिये रात में भी चेकिंग करने के आदेश पेपर लिक में दोशी पाए जाने वालों के लिए योगी सरकार लाएगी भैंकर अध्यादेश आज इवन कारावास और एक करोड रुपे का लगेगा जुर्माना यूपी के पाँचोर डिफैंस कोरिडोर को परियावरण मंत्रा लेकी मिली मंजूरी अब काम में आईगी तेजी दो लाख सत्तर हजार लोगों को मिलेगा रोजगार ओद्योगिक विकास का भी रास्ता होगा साफ संघर्षों में बीती नक्सली हमले में बलिदान होने वाले शैलैंद्र कुमार की जिंदगी पैदल जाते थे चार किलोमेटर दूर पढ़ने छुट्टियों में करते थे मजदूरी सोमवार को पूरा दिन परिजन करते रहे शव का इंतजार मायावती बोली सत्तापक्ष और विपक्ष आपस में मिलकर कर रहे हैं सम्मीधान बचाने का नाटक दोनों ही पक्षों में ज़्यादातर लोग हैं जातिवादी मानसिक्ता के शिकार आपातकाल के 50 साल पूरे होने पर कॉंग्रेस पर बरसे मुख्यमंत्री योगिया दित्यनात बोले लोकतंत्र को पूरी तरह से समाप्त करने की रची गई थी शाजिश देश की जनता कभी नहीं करेगी माफ वारानसी में 9 साल का कैंसर पिडित बच्चा एक दिन के लिए बना ADG जॉन अधिकारियों की मौजूदगी में बढ़ाया गया उत्सा शादी जहीर इकबाल और सोनाक्षी सिनागी बवाल यूपी के कुशी नगर में आजा दालम की पोस्ट से बिगड़ गया माहोल सोनाक्षी के शोहर को बताया था अंद भगतो का जीजा एफायार के बाद पुलिस ने पकड़ा जिनोंने एमर्जन्सी लगाई में समीधान के लिए नए दिखाएं प्यार कॉंग्रेस को पी एम मोदी ने दिखाया आईना आपातकाल की पचासवी बरसी पर देश मना रहा ब्लैक डे इधर केरल का नाम बदलने की तैयारी में वामपन थी उधर मुसलिम संगठनों को चाहिए अलग राज्य मालबा स्टेट की डिमांड को बीजेपी ने बताया राष्ट्र की अखंडता से समझोता ब्रीटानिया के लिए बंगाल की फैक्टरी बनी बोज बंद करने का लिया फैंसला नैनो प्लांट पर विवाद के बाद टाटा ने भी छोड़ा था राज्य है बीजेपी बोली ये तोल बाजी का नतीजा हरदीप सिंग निजड़ ने किया था पाकिस्तान का दोरा चलाता था आतंकी कैम्प जिस कैनाडा ने उसकी हत्या पर संसद में रखा था मोन वहीं की मीडिया ने खोल दी पॉल भारत और बंगलादेश के बीच तीस्ता जल समझोते पर तम तमा उठी ममताब एनरजी बोली समझोते से होंगे उत्तर बंगाल के लाखो लोग गंभीर रूप से प्रभावित रेलवे यात्रियों के लिए बड़ा अपडेट चार साल बाद बहाल होंगी सीनियर सिटीजन को किराए में मिलने वाली छूट यूपी के प्रियागरा जिले में वाटर फाल में नहाते समय युवक के नाक में घुस गई जोंग चोदा दिनों बाद डॉक्टरों ने ओप्रेशन करके निकाला बहार शोनाक्सी सिना और जहीर की शादी के लव जिहाद विरोध पर शत्रुगन सिना ने दिया बड़ा बयान बोले शादी एक व्यक्तिकत पसंद है किसी को भी उनकी बेटी के जीवन के फैंसलों पर टिपनी करने का कोई अधिकार नहीं तेजस्वी यादव ने बढ़ते अपराद को लेकर पीएम मोधी को घेरा बोले बिहार में दिन दोगुनी राच चोगुनी व्रधी कर रहा है अपराद बीजेपी का अमादमी पार्टी पर हमला शराब घोटा लेके सबूत उड़ा देंगे केजरिवाल की नीन जनता के भी जाने लायक नहीं बचेंगे गोरव भाट्या ने बताया अरविंद केजरिवाल को कट्टर बैमान इंटरनेशनल फरजी वीजा रैकेट का परदाफाश अलग-अलग देशों के 2000 से ज़्यादा ब्लैक वीजा हुए ब्रामद मशूर एक्टरस मिष्टी सर्मा ने भाई से करली शादी दोनों अब डल्टी वेबसाइट वीडियो बना कर कमा रहे हैं मोटे पैसे भारत की कनाड़ा को दो टूक उच्चायूक्त ने कहा खालिस्तानी आतंकवाद का महिमा मंदन करने के क्रत्य है निंदने है भारत नहीं करेगा कभी भी स्विकार मुकेश अंबानी की पतनी नीता अंबानी पहुची काशी बाबा विश्वनात को देंगे बेटे अनन्त अंबानी और होने वाली भहुर राधिका की शादी का निमंत्रण उत्तरपरदेश के एटा में डैंगू को लेकर स्वास्त विभाग हुआ सतर्क बुखार पीडितों की होगी रैंडम सैंपलिंग गाउं गाउं में लग रहे हैं शिविर जम्मू और कश्मीर में आतंकियों की मदद करने वालों की खैर नहीं एनिमी एजेंट एक्ट लगानी की तैयारी कर रही है पुलिस ओडिशा प्रदेश में कांग्रेस कमेटी ने अध्यक्ष सरत पटनायक पर शाही फैंकने के मामले में पांच सदस्यों को किया निश्कासित चार दिन में भूख अड़ताल कर रही आतिशी की बिगडी तब्यत देर रात लोक नायक जैप्रकास नारायन अस्पत्ताल में कराया गया भरती भारत में हो सकता है अमेरिका की जवलिन मिसाइलों का उत्पादन दोनों देशों के बीच इन मुद्दों पर हुई चर्चा नखरे नाटकबाजी नहीं चाती है जनता जिम्मेदार बने पीम मोदी की विपक्ष को नसीहत कहा पचास साल पहले लगाया गया पतकाल गोहर निंदनी है समीधान पर ऐसी कालिक नहीं लगे बदल जाएगा केरल का नाम विधान सबा ने सर्व सम्मती से पास किया प्रस्ताव अब केरलम होगा प्रदेश का नया नाम